हेलो दोस्त, आज हम क्षेत्रमिति की कुछ विशेष टाइप के क्वेश्चन की एक ट्रिक देखेंगे। इससे पहले भी हमने कुछ दो क्वेश्चन ऐसे थे जिनकी ट्रिक देखी थी, तो आज देखें आज किस प्रकार का क्वेश्चन है। ये है एक समबाहु त्रिभुज के तीनों शीर्षों को केंद्र मानकर तीन समान वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि प्रत्येक एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं। यदि प्रत्येक की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर हो, प्रत्येक की त्रिज्या यानी कि प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर हो, तो त्रिभुज के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो वृत्तों से बाहर हो। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपने देख लिया। अब इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं वो क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमने एक समबाहु त्रिभुज लिया। ये देखिए, ये समबाहु त्रिभुज बना हुआ है, इसको नाम दे देते हैं हम ABC। और इसके कहा गया है कि तीनों शीर्षों को केंद्र मानकर, तो ये जो शीर्ष हैं इसके ABC, इनको सेंटर मानकर वृत्त खींच गए हैं। और ये वृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं कि वो एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं। यहां पर क्या कर रहे हैं, स्पर्श कर रहे हैं। और साथ ही साथ उसने कहा है कि प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या जो है वो 5 सेंटीमीटर है। यानी कि अगर त्रिज्या होती है केंद्र से लेकर परिधि तक की दूरी 5 सेंटीमीटर, और ये भी 5 सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त है, तो इस तरह से वृत्त की त्रिज्याएं 5-5 सेंटीमीटर हो जाएंगी, तो हमको समबाहु त्रिभुज की भुजा मिल जाएगी दोस्त कितनी, यहां से यहां तक की दूरी 5 और यहां से यहां तक की दूरी 5, तो कुल मिलाकर कितनी होगी समबाहु त्रिभुज की भुजा, 10 सेंटीमीटर। ठीक है ना। तो त्रिभुज की भुजा अगर हम बात करें, समबाहु त्रिभुज की भुजा को हम यहाँ ए से मानते हैं, ये दिया है कितना, 10 सेंटीमीटर। ठीक है ना, त्रिज्या 5 है वृत्त की, तो भुजा कितनी हो जाएगी यहां पर 5 और 5 10 सेंटीमीटर। अब उसने कहा है, पूछा क्या है, त्रिभुज के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो वृत्तों से बाहर है। अब वृत्तों से बाहर कौन सा भाग है, हम देखें ये भाग जो है वो वृत्त से बाहर है लेकिन त्रिभुज के अंदर है। हमको इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है, ना कि वृत्तों से बाहर इस चारों तरफ का। चारों तरफ तो अनंत भाग है, उसका कहां से निकालेंगे। इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है, जो लाइनिंग मैंने खींची है रेड कलर की, इस भाग का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, इसका तरीका क्या है। तो तरीका कुछ इस प्रकार है इसका कि जैसे कि आप देखें अगर यहां पर ध्यान से कि ये त्रिभुज कैसा बनना है, समबाहु त्रिभुज, सवाल में कहा भी गया है। और हम जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज का कोण कितना होता है, प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। तो 60 डिग्री का कोण ये, 60 का ये और दोस्त 60 का ये, तो तीनों 60 60 के मिलाकर कितने हो गए, 180 डिग्री हो गया।
और वृत्त के केंद्र पर टोटल एंगल कितना बनता है? 360 डिग्री बनता है, ठीक है ना दोस्त। तो कुल मिलाकर ये एक प्रकार का त्रिज्यखंड बन गया और ये 60 डिग्री का त्रिज्यखंड है और ऐसे तीन त्रिज्यखंड हैं, तो कुल मिलाकर 180 डिग्री का त्रिज्यखंड हो गया। और 180 डिग्री का त्रिज्यखंड होता है क्या? अर्धवृत्त। क्या होता है? अर्धवृत्त। क्योंकि केंद्र पर अगर 360 डिग्री का कोण बनना है मतलब वृत्त, 180 का बनना है तो अर्धवृत्त, यानी कि ये तीनों त्रिज्यखंड मिलाकर अर्धवृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होंगे। तो यदि हम त्रिभुज के क्षेत्रफल में से इन तीनों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल घटा दें तो हमको ये भाग का क्षेत्रफल मिल जाएगा, ठीक है ना। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक्चुअल में √3/4 a square, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया। और इसमें से हम घटा देंगे क्या? तीनों त्रिज्यखंड का यानी कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल पाई are square by 2। ए का मान आपको 10 मिल गया यहां पर और आर का मान 5 मिल गया, पाई का मान 22/7 होता है। तो ऐसे आप कर सकते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि ये जो तरीका है वो बिल्कुल ओल्ड मेथड है, हम इससे आप नहीं करेंगे। ऐसे करोगे आपको समय अधिक लग जाएगा। हालांकि मेरा उद्देश्य यहां पर समझाना था तो आपको समझ में आ गया होगा कंसेप्चुअली, लेकिन अब इसकी शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं हम। तो दोस्त शॉर्ट ट्रिक क्या है इसकी? शॉर्ट ट्रिक ये है कि इस प्रकार की आपको कोई भी आकृति का सवाल मिले, उसकी त्रिज्या कितनी भी हो, 5 हो, 7 हो, 10 हो, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। समबाहु त्रिभुज हो, तीनों शीर्षों पर वृत्त ऐसे खींचे गए हो कि वो एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हो, इस भाग का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया हो, आप फॉर्मूला लगाइए तुरंत 3/20 आर का वर्ग। तो यहां पर अगर आप वैल्यू रखोगे, त्रिज्या आर इस सवाल में आपको 5 दी है, 5 का वर्ग आप करते हो 25, तो 3/20 गुणित 25, इसे आप काटोगे तो यहां से आपको मिल जाएगा, 5 से काटा, 4 से काटोगे 1.25, 3 में मल्टीप्लाई होगा तो आपको यहां से वैल्यू मिल जाएगी 3.75 सेंटीमीटर का वर्ग। तो ये आपको आंसर यहां पर प्राप्त हो गया दोस्त, ठीक है ना। तो ये जो ट्रिक है वो आपको याद रखनी है, तो वेरी सिंपल। तो इस तरह के और भी अगर आपको कोई इंटरेस्टिंग ट्रिक चाहिए Math से रिलेटेड तो आप हमारे math trick की Playlist देख सकते हो, कुछ हमारे डिटेल वीडियो भी है Math के ट्यूटोरियल, आप वो भी देख सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और आप वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you, good bye.